नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एसबीआई बैंक के ATM card online कैसे अप्लाई करना है। इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, आपके पास एसबीआई बैंक का खाता है, आप ATM card apply करना चाहते हैं तो वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप अपना ATM card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में गूगल ब्राउज़र ओपन कीजिएगा और यहाँ पे सर्च कीजिएगा एसबीआई। आपके सामने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का वेबसाइट आ जाएगा, इसको ओपन कीजिएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन है लॉगिन करने का, आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको यहाँ पे कंटिन्यू टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है यूजर आईडी पासवर्ड देकर आपको लॉगिन करना है। तो आप लोग कहेंगे कि बिना ATM card के इसका यूजर आईडी पासवर्ड कैसे मिलेगा, तो मैं आपको उसके बारे में इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका यूजर और पासवर्ड कैसे मिलेगा बिना ATM card के। तो यहाँ पे करते क्या है, सबसे पहले हमारे पास यूजर आईडी पासवर्ड है, इसको हम लॉगिन कर लेते हैं। ATM card apply करने का तरीका बता देते हैं, उसके बाद हम आपको बताएंगे कैसे इसका यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा बिना ATM card के। तो चलिए इसको हम लॉगिन कर लेते हैं। यूजर आईडी पासवर्ड देने के बाद आप लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा, आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी देके सबमिट कीजिएगा तो फाइनली लॉगिन हो जाएगा इस वेबसाइट पे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एसबीआई बैंक के वेबसाइट पे लॉगिन हो चुका है। अब आप यहाँ पे ATM card apply कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है थ्री डॉट का, आप ध्यान से देख लीजिए, ये थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है देख सकते हैं ई सर्विस, आप देख सकते हैं ध्यान से ई सर्विस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेबिट कार्ड सर्विस, इस पे आपको क्लिक करना है। डेबिट कार्ड वाले सर्विस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन है एटीएम कॉम डेबिट कार्ड और वर्चुअल डेबिट कार्ड, तो इसमें से कौन सा कार्ड आपको चाहिए। अगर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड चाहिए नीचे वाला, तो नीचे वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट वर्चुअल डेबिट कार्ड, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे कार्ड पे क्या नाम रखना चाहते हैं लिख देना है और कौन सा कार्ड आपको सेलेक्ट करना है, इसमें कौन सा कार्ड चाहिए, जैसे master card, Visa card, RuPay card. तो रुपे कार्ड होता है जो सबसे कम इसका जो है एनुअल चार्ज लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे नाम लिख दीजिएगा, यहाँ पे अपना कार्ड सेलेक्ट कीजिएगा और टर्म करने से एक्सेप्ट कीजिएगा, प्रोसीड कीजिएगा। आपके नंबर पे ओ टी पी आएगा, ओ टी पी देके सबमिट कर दीजिएगा, आपका कार्ड जो है अप्लाई हो जाएगा। अगर आपको ATM com debit card चाहिए तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है फिर से यहाँ पे ऑप्शन आएगा, देख सकते हैं ध्यान से नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे रिक्वेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो है अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा, ये देख सकते हैं। उसके बाद कार्ड सेलेक्ट करना है, डेबिट कार्ड, ठीक है।
और फिर आपको नीचे यहाँ पे जो है अपना कार्ड पे क्या नाम रखना चाहते हैं सेलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पे टर्म कंडीशन पे टिक कर देना है, ठीक है। तो देखिए my card पे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो है my card है, ठीक है। My card पे टिक कीजिएगा, अपना नाम लिख दीजिएगा और कौन सा कार्ड आपको चाहिए ये भी आपको यहाँ पे भी सेलेक्ट करना होता है। जैसे कि my S B I card, international debit card हो गया, मास्टर कार्ड हो गया और वीज़ा कार्ड हो गया। तो इसमें से कौन सा कार्ड चाहिए, तो हाई प्रोफाइल का ये डेबिट कार्ड होता है, ATM card है यहाँ से। और टर्म कंडीशन एक्सेप्ट कीजिएगा, सबमिट कर दीजिएगा, कार्ड अप्लाई हो जाएगा। और यहाँ पे जो है फीस काटा जाता है दो सौ पचास रुपये प्लस जो है पाँच सौ चार सौ निन्यानवे रुपये, तो अलग अलग चार्ज होता है यहाँ पे, ठीक है। दोस्तों ये जो काम कीजिएगा आप आठ बजे से लेके आठ बजे शाम तक ही किया जाता है, कार्ड अप्लाई करने की प्रक्रिया होगा। इस तरीके से कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं ATM card. और ये हो गया आपका इंटरनेशनल मास्टर कार्ड और वीज़ा कार्ड, ठीक है। देख सकते हैं इंटरनेशनल मास्टर कार्ड और वीज़ा कार्ड। अगर आपको जो है रुपे डेबिट कार्ड चाहिए तो मैं रुपे डेबिट कार्ड के लिए आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और यहाँ से हमने आपको अभी बताया था, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट वाले पे आपको क्लिक कर देना है, रिक्वेस्ट डेबिट कार्ड, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ से रुपे डेबिट कार्ड के लिए यहाँ से यहाँ से रुपे डेबिट कार्ड के लिए सेलेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे नाम लिखिए और कार्ड को सेलेक्ट कीजिए कौन सा रुपे डेबिट कार्ड चाहिए, जैसे कि मास्टर, वीज़ा और रुपे। तो ये हो गया जो लोकल होता है, जो अपने चलता है, इंटरनेशनल नहीं होता, ये ग्लोबल डेबिट कार्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड को सेलेक्ट कीजिए, नाम लिखिए, टर्म कंडीशन एक्सेप्ट कीजिए, प्रोसीड कीजिए, कार्ड अप्लाई हो जाएगा। फिलहाल मेरे अकाउंट पे कार्ड अभी एक्टिव है, ठीक है। तो इस तरीके से एसबीआई बैंक का आप ATM card apply कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जिसके पास यूजर आईडी पासवर्ड नहीं उसका कैसे मिलेगा, तो चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों इसका यूजर आईडी पासवर्ड आपको जो है सबसे पहले लेना होगा। तो यूजर आईडी पासवर्ड लेने के लिए आपके बैंक में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके बैंक में मोबाइल नंबर लिंक है तो इसका यूजर आईडी पासवर्ड आसानी से मिल जाएगा। कैसे, तो आपको करना क्या है, अपने एरिया में जो आपका ब्रांच है, जैसे कि एसबीआई बैंक में आपका खाता है तो एसबीआई बैंक के मेन मेन ब्रांच जो होता है होम ब्रांच, होम ब्रांच में आपको जाना है और आपको बोलना है एसबीआई बैंक का मुझे यूजर आईडी पासवर्ड चाहिए। तो आसानी से बैंक में जाने के बाद कोई भी स्टाफ इसका यूजर आईडी पासवर्ड बना के आपको दे देगा। फिर आप लॉगिन करके आसानी से ATM card apply कर सकते हैं, केवाईसी कर सकते हैं, स्टेटमेंट देख सकते हैं। बैंक का जितनी भी काम होता है सारे काम आप खुद से कर सकते हैं। तो बैंक वाले भी अपना काम को कम करने के लिए कस्टमर को यूजर आईडी पासवर्ड दे रहा है कि कस्टमर खुद से लॉगिन करके ATM card apply कर सकता है, केवाईसी कर सकता है। जितने भी बैंक से जुड़ी काम होता है सारे काम आप यहाँ से कर सकते हैं नेट बैंकिंग के द्वारा। तो जाइए अपने ब्रांच में और यूजर आईडी पासवर्ड ले लेना है आपको। यूजर आईडी पासवर्ड लेने के लिए अपने पास आधार कार्ड और पासबुक लेकर जाना है।
और आपका मोबाइल नंबर जो लिंक है बैंक में वो नंबर भी आपको पास में लेकर जाना है, आसानी से इसका यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। तो ATM card के लिए चक्कर लगाना नहीं, सिर्फ आपको एक बार यूजर आईडी पासवर्ड लेना है और इस तरीके से एटीएम अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद ATM card आपके घर पे सात से आठ दिन के अंदर आ जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं।